बिना एक बूंद तेल डाले क्या आप मटन बना सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल बना सकते हैं। आज मैं आपके लाई हूँ ऐसी पानी वाले गोश्त की रेसिपी जो बिना तेल के बनेगी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है मटन आधा किलो करीब और एक पतीले में करीब एक लीटर पानी को उबलने के लिए चढ़ा दिया है। तो इसमें अच्छी तरह से उबाल आना चाहिए, इसलिए मैंने ढक्कन लगा दिया और अब ये पानी अच्छी तरह से उबलने लगा। अब सारे मटन को इसमें डाल देंगे और आंच को तेज़ रखेंगे, क्योंकि तेज़ आंच में ही हमको करीब 10 मिनट तक इसको उबालना है। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में और आप देख रहे हैं Samad's Kitchen और हम बना रहे हैं आज मटन पानी वाला। तो ये पानी अब मटन अच्छी तरह से पानी में उबलने लगा है और अब इसमें डाल देते हैं कुछ मसाले। तो थोड़ी सी काली मिर्चें हैं, करीब 10-12 होंगी, एक छोटा तेज़ पत्ता है और छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा और दो छोटी इलायचियाँ और साथ में हैं लाल सूखी मिर्च जिनको कि मैं तोड़कर डाल रही हूँ। और इसके साथ ही इसमें डाल देंगे हरी मिर्चें और भी। तो ये दो हरी मिर्चें हैं जिसको मैंने ऐसे दो टुकड़ों में काट लिया है और साथ में है लहसुन की कलियाँ, तो करीब एक मुट्ठी लहसुन की कलियाँ होंगी और साथ में डाल देंगे नमक। तो नमक एक छोटा चम्मच है और अब बस सिर्फ इसको पानी में ही पकाना है, बिल्कुल भी तेल नहीं पड़ेगा। तो ये मटन की जो अपने जूसेस हैं वही निकलेंगे और उसी से बनेगा। तो अब मटन अच्छी तरह से पानी में उबल चुका है, 10 मिनट से पक रहा है और अब गैस को धीमा करके ढक्कन लगा देंगे और इसको 45 से मिनट से लेकर एक घंटे तक पकाएंगे, जब तक कि हमारा गोश्त अच्छी तरह से गल ना जाए। LIKE SHARE COMMENT ज़रूर करिएगा। तो अब एक घंटा हो गया है, इस मटन को गलने में एक घंटे लगा, तो आप चेक कर लीजिएगा 40 मिनट के बाद, कई मटन जल्दी गल जाते हैं। और अब यहाँ पे देख लीजिए पानी आपस में सूख चुका है बिल्कुल, और इस पानी को जो भी थोड़ा बहुत बचा है उसको भी हम सुखाएंगे। अब चलिए चेक कर लेते हैं मटन गला है कि नहीं। तो देख लीजिए मटन बहुत अच्छी तरह से गल गया है और हमने बिल्कुल भी तेल नहीं डाला है। तो ये बहुत ही हेल्दी मटन की रेसिपी बनने वाली है, बकरीद में आप ट्राई कर सकते हैं इसको। और साथ में डाल देंगे इसमें एक पिस आधा चम्मच पिसा हुआ ज़ीरा और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। और इसको अब पानी जो भी बचा है उसको सूखने तक हम इसको भूनेंगे। तो अब आंच को तेज़ कर लें और इसके पानी को बिल्कुल सुखा लें। तो गरम मसाला और ज़ीरे का फ्लेवर भी आ जाएगा इसके साथ। और इसको हमें तब तक पकाना है जब तक ये सूख ना जाए। तो पानी बिल्कुल सूख चुका है और ये हमारा पानी वाला मटन मटन सूखा बिल्कुल तैयार है। गैस को अब हम बंद करेंगे और बस ये आपका healthy mutton recipe, mutton dry पानी वाला मटन हमारा तैयार हो गया है। बहुत ही लजीज बना है, अच्छी तरह से गल चुका है। तो ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी लेकर मैं आती रहती हूँ। तो जल्दी से आप चैनल को Subscribe कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर करिएगा। और भी मटन की बहुत सारी रेसिपीज़ हैं, आप वो भी चेक करिए। तो जल्दी से आ, मैं आपको कुछ रेसिपीज़ दिखा देती हूँ। ये है कुछ हमारा मटन हरी मिर्च वाला और यहाँ पे है मटन चपली कबाब और ये मटन बिरयानी और भी कई तरह की Mutton Recipes हैं जो आप बकरीद में ट्राई कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you so much.